Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
सावन महीने की शुरुआत होते ही हर जगह सिर्फ महादेव का ही गुणगान होता है। भगवान शिव के भक्त पूरी श्रद्धा के साथ उनकी पूजा अर्चना और व्रत करते हैं। पुराणों में सावन के सोमवार का व्रत खास माना जाता है, जिसे खासकर कुंवारी लड़कियां रखती हैं। इस व्रत में लोग सफ़ेद नमक का सेवन नहीं करते या फिर सेंधा नमक से बनी चीज़ों को ही खाते हैं। सोमवार को व्रत करने वाले लोग मुख्यतः फलाहार करते हैं और दूध पीते हैं। इस दिन लोग बिना नमक से बनी हुई चीज़ें ही खाते हैं। आखिर में इस व्रत में नमक क्यों नहीं खाया जाता, आइए इस बारे में हम आपको बताते हैं। सफ़ेद नमक आर्टिफिशियल और केमिकल बेस्ड नमक होता है और इसे शुद्ध नहीं माना जाता। यही वजह है कि सावन के सोमवार का व्रत रखने वाले लोग सफ़ेद नमक नहीं खाते और उसकी जगह सेंधा नमक यानी रॉक salt का उपयोग करते हैं, क्योंकि सेंधा नमक को सफ़ेद नमक की तुलना में ज़्यादा शुद्ध और पवित्र माना जाता है। देखा जाए तो आयुर्वेद में सेंधा नमक को स्वास्थ्यवर्धक बताया गया है, क्योंकि यह कफ, वात और पित्त को शांत करता है। कम ही लोगों को जानकारी होती है कि इस नमक में शरीर के लिए ज़रूरी सारे तत्व जैसे लोहा, कैल्शियम, पोटेशियम और जिंक मिलते हैं। सेंधा नमक में किसी तरह की अशुद्धियां और रसायन नहीं होता। अगर आप रोज़ सेंधा नमक खाते हैं तो आपका रक्त संचार सही रहता है। यह आपके शरीर से टॉक्सिन को बाहर निकालता है। व्रत के दिन नमक न खाने की एक वजह यह भी है कि व्रत के दौरान आपको हल्का भोजन करना होता है, लिहाजा नमक न खाने से शरीर में हल्कापन महसूस होता है। वहीं सेंधा नमक में मौजूद कूलिंग प्रॉपर्टीज़ व्रत और उपवास के दौरान बनने वाले खाने के लिए अच्छा माना जाता है। इसमें व्रत के दौरान शरीर को जो पोषक तत्व चाहिए होते हैं वो मिल जाते हैं। सेंधा नमक देखने में हल्के गुलाबी रंग का होता है, जिसको लोग व्रत के मौके पर विशेष रूप से खाते हैं। इसे शुद्ध नमक माना गया है। इसे पहाड़ी और लाहौरी नमक के नाम से भी जाना जाता है। सेंधा नमक खाने से शरीर की चर्बी भी दूर होती है। इसमें नींबू का रस मिलाकर पीने से उल्टी में आराम मिलता है। रोज़ सेंधा नमक खाएं तो रक्त का संचार भी सही रहता है और ख़राब पाचन के उपचार के तौर पर भी सेंधा नमक का उपयोग किया जाता है।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.